सामान्य रूप से जो टिड्डी का होता है, इसका जो अवस्थाएँ होती है, तीन अवस्थाएँ होती है और जिसका एक अवस्था होती है अंडा, दूसरा होती है निम्फ या होपर्स और तीसरा होती है प्रौढ़। जो अंडा अवस्था होती है, अंडा करीब नारंगी या पीले रंग का चावल की तरह का होता है। जो वेस्ट टिड्डी, प्रौढ़ टिड्डी होती है, वह अपने उदर भाग को ज़मीन में 10 से 15 सेंटीमीटर गाड़ करके एक चैम्बर बना करके एक पोड बनाती है और उसमें करीब 40 से 120 तक अंडे एक बार में देती है। और एक जो टिड्डी होती है अपने करीब दो से तीन बार तक अंडे देती है। इस तरह से करीब 200-250 अंडे एक जो मादा टिड्डी होती है वह एक बार में देती है। और इसका जो अंडा का जो समय रहता है यह करीब दो सप्ताह तक अंडा रहता है और इससे दूसरे सप्ताह में इससे निम्फ या होपर्स निकलना शुरू हो जाते हैं, जो काला रंग के या हल्के भूरे रंग के होते हैं। और जो ही जो निम्फ निकलता है, होपर्स निकलता है, वह शुरू में सफ़ेद, उसके सफ़ेद मोटी परत होती है और उसके पाँच मिनट बाद में ही वह अपनी मोल्टिंग अवस्था परिवर्तन करना शुरू कर देता है और अलग अलग रूप में काले से भूरा या काले से गहरा काला रंग होता हुआ ये है पीले रंग तक होता है और इस तरह से पांच अवस्थाओं को परिवर्तन करता है। और यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो होपर्स होते हैं, जिसको फांका बोलते हैं, फुदक फुदक कर चलते रहते हैं, कुछ दूरी भी तय करते हैं और काफ़ी फसल या वनस्पति को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं और जिनको कहेंगे हैवी फीडर होते हैं ये। होपर्स के बाद में तीसरी अवस्था जो होती है वह प्रौढ़ या वयस्क होती है। तो इसमें पहुंचते पहुंचते जो टिड्डी होती है वह गुलाबी पीले रंग की, गुलाबी रंग की या पीले रंग की हो जाती है और जो मादा होती है वह काफ़ी साइज़ में बड़ी और इसका जो उदर भाग होता है पीलापन लिए होता है और काले धब्बे से शरीर पर होते हैं। इस तरह से जो टिड्डी होती है प्रौढ़ टिड्डी, वह करीब दो सप्ताह तक अपना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करती है और उसके बाद में जो अंतिम दो सप्ताह होते हैं उसमें ये है मेटिंग करते हुए एग लेइंग करती है, जिसमें वही उसी तरह से फिर एग की शुरुआत होती है और अंडा देना शुरू करती है। इस तरह से इसका जो जीवन चक्र है करीब बारह सप्ताह का पूरा जो जीवन चक्र होता है और इस तरह से इसकी लाइफ साइकिल चलती रहती है।